तो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस YouTube channel Total Learning में। तो फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करने वाले हैं कि nurse kaise bane. दोस्तों, नर्स बनने के लिए क्या-क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए, क्या-क्या कोर्स किए हुए रहने चाहिए, दोस्तों तो इस वीडियो में पूरा डिटेल बताने वाला हूं। तो दोस्तों, आप सब लोग इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना और जो लोग दोस्तों हमारे साथ नए होंगे, पहली बार होंगे, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल कर लीजिए ताकि आने वाले इसी प्रकार के वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
Nurse kaise bane, तो आप सभी को मैं बता दूं, नर्स बनने के लिए दोस्तों आप सभी लोग ट्वेल्थ पास आउट होने चाहिए और साथ ही आपके पास नर्सिंग का कोई एक डिग्री भी होना चाहिए, ठीक है। और यदि आप लोग ये दोनों क्राइटेरिया पूरा कर चुके हैं तो आप सभी लोग नर्स के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। जैसे कि जॉब का वैकेंसी आता है उसी तरीके से नर्स का वैकेंसी आता है दोस्तों, और आप लोग अप्लाई करके नर्स बनने का अवसर प्राप्त कर सकते हो। अब बताते हैं दोस्तों कि नर्सिंग कोर्स आप लोग कैसे कर सकते हो नर्स बनने के लिए। सबसे मेन वर्क है कि आपके पास नर्सिंग का डिग्री होना चाहिए। यदि आप लोग ट्वेल्थ अभी अभी पास हुए हो तो आप सब लोग दोस्तों नर्सिंग का कोर्स कर सकते हो। देखिए, अब मैं बताता हूं कि आप लोग नर्सिंग का कोर्स कैसे कर सकते हो। दोस्तों, आप सभी को नर्सिंग का कोर्स पैरामेडिकल के थ्रू कर सकते हो या तो आप लोग बैचलर डिग्री के साथ कर सकते हो। बैचलर डिग्री की बात करें तो आप सभी लोग बीएससी नर्सिंग का नाम जानते होंगे। अगर ये कोर्स करते हो तो आपको ग्रेजुएशन की डिग्री भी मिलेगी और साथ ही आप लोग नर्सिंग का भी डिग्री मिलेगा। अगर दोस्तों ये आपको वर्क लगेगा चार साल तक करने में आपको वर्क लगेगा ये डिग्री मिलने में। अगर आप लोग कम समय में करना चाहते हो तो आप सभी लोग पैरामेडिकल के थ्रू जीएनएम या एएनएम कर सकते हो, जो कि नर्सिंग के लिए बहुत ही बेस्ट कोर्स माना जाता है। तो दोस्तों एएनएम में भी ज़्यादा समय नहीं लगता है और जीएनएम में भी ज़्यादा समय नहीं लगता है। अब बात करें कि एएनएम और जीएनएम कैसे कर सकते हैं पैरामेडिकल के लिए। तो दोस्तों पैरामेडिकल की कोर्स करने के लिए दोस्तों आपको प्रत्येक स्टेट, अगर आप लोग जिस स्टेट से हो तो वहाँ पे आपको पता करना होगा कि आपका स्टेट एंट्रेंस एग्जाम लेता है या नहीं। कोई कोई स्टेट क्या करते हैं, मेरिट बेस्ड ट्वेल्थ के मेरिट पे उनका एडमिशन नर्सिंग यानी कि हॉस्पिटल वगैरह नर्सिंग कॉलेज में आसानी से हो जाता है। लेकिन दोस्तों यदि हम लोग बिहार की बात करें, यदि आप लोग बिहार स्टेट से हो तो वहाँ पे आपको बिहार पैरामेडिकल यहाँ पे एंट्रेंस एग्जाम लेता है। यदि आप लोग उसको क्लियरिफाई करते हो तब जाकर के आपका नर्सिंग में एडमिशन होगा, ठीक है। नर्सिंग में एडमिशन के लिए आप सभी को दोस्तों बेस्ट कॉलेज भी है बिहार में, जो कि पीएमसीएच है, एनएमसीएच है, डीएमसीएच है, जो कि दरभंगा और पटना में है। दोस्तों आप लोगों के लिए मैं ये कुछ कॉलेज भी बता दिया हूँ जो कि नर्सिंग के लिए बेस्ट कॉलेज है। यदि इस संस्थान से आप लोग करते हो तो अच्छा माना जाता है, ठीक है। एएनएम के लिए दोस्तों अलग अलग है, जीएनएम के लिए भी अलग अलग क्षेत्र हैं। एएनएम वाले, एएनएम यदि आप लोग कोर्स करते हो तो आप लोग को गांव में प्राथमिक जो हॉस्पिटल होता है वहाँ पे नर्स बनने का अवसर मिलता है। यदि आप लोग जीएनएम करते हो तो जीएनएम में दोस्तों बहुत ही अच्छा है, पीएमसीएच वगैरह जैसे जैसे बड़े बड़े संस्थान में काम करने का मौका मिलता है नर्स के थ्रू। आप सभी लोग देखे भी होंगे डॉक्टर के साथ जो नर्सेस काम करती है वो भी आप लोग काम कर सकते हो। और नर्स दोस्तों अलग अलग क्षेत्र में बटा हुआ है, जैसे ऑप्थमिक यानी कि आंखों का अलग होता है, ऑपरेशन थिएटर में भी अलग होता है, सभी जगह मरीजों की देखभाल करना, उनका रिपोर्ट तैयार करना वो अलग नर्स है, वो मरीजों की देखभाल करना, ये सब जो एएनएम करके आते हैं ना उनको दिया जाता है गवर्नमेंट में, ठीक है। प्राइवेट में दोस्तों आप सभी को जैसा जॉब चाहिए वैसा जॉब प्राइवेट में मिल जाता है, वैकेंसी निकलती है, आप लोग अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो आप सभी लोग दोस्तों ये ये कोर्स ये कोर्स कर लेते हो, बैचलर डिग्री या नर्सिंग या जीएनएम या एएनएम, यदि तीनों में से कोई भी एक कोर्स आपके पास है तो आसानी से आप सभी लोग नर्स बन सकते हो। और ये कोर्स करने का दोस्तों क्राइटेरिया मैं बता दूं सत्रह वर्ष है, ठीक है, सत्रह वर्ष मिनिमम एज होना चाहिए आपका, तब जाकर के आप ये कोर्स कर सकते हो। मैक्सिमम एज यहाँ पे एज लिमिट नहीं दिया गया है दोस्तों। तो I hope दोस्तों आप सभी को ये न्यूज़ इन्फॉर्मेशन वाली लगी होगी, आप सभी लोग कैसे नर्स बनोगे ये पता लग गया होगा। तो सबसे पहले आपको नर्सिंग कोर्स करना होगा, फिर उसके बाद वैकेंसी आएगी तो आप सभी लोग अप्लाई करना होगा। तो मिलते हैं इसी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तो आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।